सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे हैं Cengage Algebra की, जिसके तहत हम बात कर रहे हैं Binomial Theorem की, जिसके तहत हम बात कर रहे हैं Concept Application Exercise 8.1 की। तो देखते हैं उसका नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए सेवनटीन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है। जब तक हम क्वेश्चन पढ़ते हैं तब तक आप दीदारे क्वेश्चन करिए, आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन आ रहा होगा, थोड़ा ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन थोड़ा टेक्निकल है। क्वेश्चन कह रहा है कि if the number of terms in the expansion of 1 plus two x minus three y plus four z whole to power n is 286, यानी एक मल्टीनॉमियल गिवन है, <clears throat> चार टर्म है इसमें, और चार को हम किसी भी तरीके से इसको सिकोड़ करके दो टर्म में नहीं लिख सकते, और उसके नंबर ऑफ टर्म्स दिए हैं 286। Then find the coefficient of the term containing x y z. जरा समझने की कोशिश करो, सावधान। पहली बात तो गिवन जो है आपका, जो भी गिवन है वो गिवन है आपका one plus two x, one plus two x minus three y plus four z की पावर एन। इसमें पहले तो आपको नंबर ऑफ टर्म्स निकालने होंगे। तो हमने नंबर ऑफ टर्म्स का फॉर्मूला बताया था, मल्टीनॉमियल एक्सपेंशन का एक टॉपिक है आपके यहाँ, उसमें हमने बताया है, वीडियो इसके पहले अपलोड है वो। हमने बताया था कि सपोज करिएगा कि x1 plus x2 up to x m, m terms हैं की पावर m है, m पावर n है, m तो नहीं लिखेंगे, वो एक जैसा हो जाएगा। तो इसमें नंबर ऑफ टर्म्स का फॉर्मूला था, नंबर ऑफ टर्म्स वो था n plus m minus one C m minus one, ये नंबर ऑफ टर्म्स का फॉर्मूला था। याद आया? ये याद करना पड़ेगा आपको, ठीक है। हमने उसमें निकालने की कोशिश भी की थी, हमने एक बार बाइनोमियल लिया था, <clears throat> एक बार <clears throat> एक बार ट्राइनोमियल लिया था और उससे खोल के दिखाया था, ठीक है। तो इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे? देखो यहां पर m टर्म्स हैं, यहां पर चार टर्म्स हैं, तो m की जगह चार हो जाएगा। तो अगर हम फॉर्मूला फिट करें तो आएगा n plus four minus one C four minus one, यानी कि n plus three C three, ये नंबर ऑफ टर्म्स होंगे, ठीक है। और नंबर ऑफ टर्म्स कितने दिए हैं? 286। तो हम इसको खोलते हैं तो हम जानते हैं n plus three C three मतलब n प्लस थ्री एक बार, फिर दो बार खोलेंगे तो n प्लस टू, दोबारा खोलेंगे n plus one upon factorial three, three into two into one is equal to दो सौ छियासी।
तो यानी कि n plus three into n plus two into n plus one is equal to six into दो सौ छियासी। हमको n की वैल्यू चाहिए। दो तरीके हमारे पास हैं, या तो मैं इसको समथिंग सी सी के फॉर्म में लिख देता जो कि कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, या तो मैं इसको ओपन कर दूं तो यहां पर n क्यूब आएगा, n स्क्वायर का टर्म भी आएगा, n का टर्म भी आएगा, कांस्टेंट भी टर्म आएगा, फिर हम इसका फैक्टर करें इक्वल टू जीरो करके, वो भी तरीका हो सकता है। या ये ध्यान से देखिए, ये लगातार तीन टर्म है, घटते हुए क्रम में कहो या बढ़ते हुए क्रम में कहो, n plus one, n plus two, n plus three कहो या n plus three, n plus two, n plus one कहो, तो इसको भी घटते हुए तीन क्रम में कर दें तो दो सौ छियासी के टुकड़े करते हैं। <clears throat> दो सौ छियासी के टुकड़े करेंगे तो एक बार दो से काटेंगे, दो एक कम दो, दो चौको आठ, दो तीन छः, फिर ग्यारह से कटेगा, ग्यारह एक कम ग्यारह, ग्यारह तीन तैंतीस, तेरह से कटेगा। यानी कि ये ध्यान से देखें, छः इंटू दो इंटू ग्यारह इंटू तेरह, यानी सबसे बड़ी संख्या तेरह, उससे छोटी संख्या बारह, उससे ग्यारह, और यहाँ सबसे बड़ी एन प्लस थ्री, उससे एक छोटी एन प्लस टू, उससे एक छोटी एन प्लस वन। ध्यान से देखिए, ये तीन संख्याएं घटते हुए क्रम में, ये तीन संख्याएं लगातार वाली घटते हुए क्रम में हैं, तो किसी एक को कंपेयर करोगे तो n प्लस थ्री बराबर थर्टीन, तो n का मान आएगा दस, यानी n की वैल्यू दस होगी। चाहे आप इसको बारह कर दो तभी n दस आएगा, इसको ग्यारह कर दो तभी n दस आएगा, यानी कि नंबर ऑफ टर्म्स तो आ गए। ठीक है, अब आपसे कह रहा कि भाई आपको वो टर्म बताओ जिसमें एक्स वाई जेड का टर्म आ जाए। ठीक है, अब इसके लिए भी एक कंसेप्ट बताया गया था कि कैसे हम कोफिशिएंट निकालते हैं। तरीका देखिए, <clears throat> एन टेन है, यह ध्यान रखिएगा। देखिए बताया गया था कि मान लेते हैं x plus y plus z plus t, मैं मान लेता हूं कि पावर n के एक्सपेंशन में टी आर प्लस वन निकालेंगे। ठीक है, और यहां मान लिया x की power alpha into y to power beta into z to power gamma into t की पावर है फाई मान लो, ये हमको निकालना है। तो यहां पर आएगा factorial n upon factorial alpha into factorial beta into factorial gamma into factorial phi. ये कंसेप्ट आपको याद होगा, <clears throat> याद है ना, वो यहां पे यूज होगा। लेकिन एक शर्त है कि अल्फा बीटा गामा फाई का चारों का सम इसके इक्वल होना चाहिए। ठीक है, तो यहां पर हम क्या करेंगे जरा समझने की कोशिश करो। यहां पर आपका जो एक्सपेंशन है उसमें n की वैल्यू पहली बात तो टेन है, ठीक है, और आपको चाहिए क्या, एक्स वाई जेड की पावर। ठीक है, यानी कि x की पावर वन चाहिए आपको, तो यानी कि ये टू एक्स की पावर वन लिखना पड़ेगा, तभी तो x पावर वन आएगी।
फिर इंटू वाई चाहिए, यानी कि यहाँ पर माइनस थ्री वाई की पावर वन चाहिए तो अभी वाई की पावर वन आएगा। इंटू जेड चाहिए तो फोर जेड पावर वन लिखना पड़ेगा, तब वन आएगा, तब जेड की पावर वन आएगा। जरा समझने की कोशिश करिएगा। ये पावर कितना हो गया, one plus two plus three, power ten होना चाहिए, तो चौथा टर्म वन है यानी वन की पावर सेवन होना चाहिए। अब देखो चारों टर्म लिख दिए हमने, चारों टर्म, इसकी पावर वन, इसकी पावर वन, इसकी पावर वन, चूंकि चाहिए हमको, इसकी पावर सेवन, तभी तो सम टेन आएगा। तो नीचे क्या हो जाएगा, नीचे हो जाएगा factorial seven into factorial one into factorial one into factorial one, और यहाँ फैक्टोरियल टेन आएगा। बात समझ में आई कि नहीं आई? तो अगर ध्यान से देखें इसको तो फैक्टोरियल टेन अपान फैक्टोरियल सेवन तो वन ही हो जाएगा <coughs> इंटू यहाँ टू अलग कर दो, माइनस थ्री अलग कर दो और फोर अलग कर दो, और x into y into z अलग कर दो। अब आपको इसका कोफिशिएंट निकालना है ना, तो जब आप कहेंगे coefficient of x y z तो आएगा factorial ten into two into minus three into four upon factorial seven. इसको ओपन करोगे तो इसकी वैल्यू जो आई है वो आई है माइनस सत्रह हज़ार दो सौ अस्सी। एक्चुअल में टेन नाइन एट कर दोगे इसको और फैक्टोरियल सेवन कैंसिल हो जाएगा, मल्टीप्लाई करके देख लो। ये कंसेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए। ये इस प्रकार के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं और दिक्कत भी क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो this is seventeenth question of this exercise and this is the last question of this exercise. Next exercise in any next video. तब तक के लिए नमस्कार।